अब सभी को सामित भी डालनी है सामित देदो सभी का नम्मर आएगा तो सभी पहरे गनेश जी का ध्यान करके सामित बी डालनी है और ऐसे डालनी हुआ एक बात बता हूँ पहले ही हम लोग स्वाब बोलते हैं क्या बोलते हैं हम स्वाब क्यों कहते हैं इसका पेह नी फिट क्या है लाग क्या मिलता है स्वाब होता है प्रसंकर्वगवाज की जो अगनी देव है ना अगनी देव जाम से सुने एक मिल वन मिल मुट सुने जो अगनी देव है इसकी धर्म पत्नी का नम स्वा है स्वा बोलने से अगनी देव को सोते हैं स्वाब बोलने से अगनी देव को सोते हैं ये किवल पूल पपा समझे लोगे जो अगनी देव के द्वारा इस सारे देवता आउकी लेते हैं जो अगनी देव को सो जाते हैं सारे देवता को सो जाते हैं स्वाब बोलने से अगनी देव की धरमपत नहीं है स्वाब ओडने से जिनकी साधी हो चुकी है घरवाली कुछ हो जाएगी और जो जिनकी साधी नहीं हुई है उनकी साधी हो जाएगी बिना पैशे की दवाई है कि वह स्वाब हो जाएगी प्रेम से गोलना है संकर भगवान की गणपती का ध्यान करके स्वाम की डालनी है पहले उंगली नहीं लगानी है और थोटोर भगवार को ऐसे ठैकना नहीं है ऐसे निविधन करना है बाकि सभी का नम्मर आएगा जो पीछे बैठे बैठे स्वाब बूलना है स्वाब बूलने से आपको फल मिलेगा और सब को आगे पुलाया भी जाएगा जो स्वाब भगवान के सामने कभी संग नहीं करनी चाहिए परमात्मा का नाम है भगवान का हवान है एक जनता है प्यार हो जाता है कह़िं स्वाब स्वानी स्वाहा तैस करना है भी देपको इधन्ता विदमे बक्तुन आदीमे तन्नो दंती पुर्चो द्या स्वाँ इधन्ता विदमे बक्तुन आदीमे तन्नो दंती पुर्चो द्या स्वाँ इधन्ता विदमे बक्तुन आदीमे तन्नो दंती पुर्चो द्या स्वाँ इधन्ता विदमे बक्तुन आदीमे तन्नो द्या स्वाँ इधन्ता विदमे तन्नो द्या स्वाँ स्वाँ बोलेंगे आपको दल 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 जा स्वाँ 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 वामा वामा वामा